Guys good morning welcome to my new blog. और इस टाइम बज रहे हैं सुबह के छः और आज मुझे लेट हो गया जगने में, बाहर टहलने भी नहीं गए। और ये देखो गर्म पानी, क्योंकि जैसे कि कल की वीडियो में आपने देखा होगा, मेरी तबीयत बराबर नहीं चल रही ना, इसके वजह से मैं नहीं गई। और ये गर्म पानी पी रही हूँ। सुबह सुबह खाली पेट गर्म पानी पीने चाहिए, इसके बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। जो हमारा फैट होता है, चर्बी होती वो भी सही रहती और हमारी जो आंतें हैं वो भी साफ़ हो जाती। तो पानी मैंने पी लिया है और खाना बनाते हैं। तो सबसे पहले बनाएंगे। छः बज गए हैं, बच्चे सो ही रहे हैं। बेटे की तबीयत नहीं सही तो वो स्कूल नहीं जाएगा। चने की दाल, तो ये देखो इसमें मैंने एक मिनट देखो, इसमें मैंने चने की दाल भिगो दी है इतनी, और इसकी बनाएंगे कौन सी सब्जी बनती, कौन सी रेसिपी आपके साथ शेयर करेंगे।
हेलो गाइस, राधे राधे। फिर गाइस उसके बाद में पीसने लगी हूँ मसाले। तो इसमें मैंने लिए हैं लहसुन, प्याज और मिर्च और कुछ सूखा मसाला था। इन तीनों को मतलब इतना मसाला मैं मिक्स पीस लूँगी। और पीसने के बाद गाइस, क्योंकि खड़ा गरम मसाले को अगर खड़ा आप पीस के डालते हो, खड़ा गरम मसाला उसको सिलबट्टे में पीस के, तो सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। और गाइस आज मैं आप लोगों से करने वाली हूँ बात, क्योंकि कल के वीडियो में जैसे कि आपने मेरा वीडियो देखा था, कल मैं बहुत परेशान थी, मैं रो रही थी, मैं अपनी फीलिंग आप लोगों के साथ शेयर की हूँ। उसमें कुछ लोगों ने मुझसे क्वेश्चन किया है कि इतने सालों से वीडियो बना रहे हो, ऐसा क्या हुआ कि आपको मतलब अब वीडियो बनाना छोड़ना पड़ रहा है या चैनल डिलीट करने के लिए। तो मैं बता दूं प्रॉब्लम क्या है, मैं साफ-साफ बताना चाहती हूँ, आप लोगों से कुछ छुपाना नहीं चाहती हूँ। मैंने एक अपने फर्स्ट चैनल में एक वीडियो डाला था अपने करवा चौथ के ऊपर, तो उसमें मैंने अपने हस्बैंड की हस्बैंड की पिक्स लगाई हुई है थंबनेल में।
और अंदर भी तो उसी को लेके थोड़ा सा बवाल हुआ, उसी को लेके बहुत ज़्यादा मुझे टॉर्चर किया गया। अब कितना टॉर्चर किया गया ये तो हम नहीं बता सकते आपको, क्योंकि सारी बात ओपन नहीं कर सकते हैं। आ, मगर अब कभी भविष्य में ऐसी गलती नहीं करेंगे। अगर आप लोग मेरी वीडियो देखना पसंद करते हैं तो मैं अपने को और अपने दोनों बच्चे को ही दिखाऊँगी। बाकी बाकी मैं अपने हस्बैंड की कभी ना तो पीछ लगाऊँगी और ना ही कभी भी आप लोग मेरे हस्बैंड के बारे में मत पूछिएगा। प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रही हूँ, क्योंकि आप लोगों के बहुत सारे कमेंट थे, आपकी वीडियो में हस्बैंड नहीं आते, आपकी वीडियो में हस्बैंड नहीं आते। तो मैंने रीज़न आपको बता दिया। I hope आप लोग समझ गए होंगे। और परेशान तो बहुत ज़्यादा हूँ, इतना ज़्यादा परेशान हूँ कि कुछ कह नहीं सकते। कल मैंने सारा दिन कुछ नहीं खाया था, काम वाम बराबर वैसे ही किए थे। वही मैं साढ़े तीन बजे जाके कुछ खाई हूँ दोपहर में। मन अब बहुत ज़्यादा आसान था, लग रहा था कि अब मतलब जीना ही बेकार है, जिन ज़िंदगी को छोड़ दूँ। मगर मैंने ज़िंदगी को नहीं छोड़ा, सब कुछ देखना पड़ता है क्योंकि मेरे पास मेरे दो बच्चे भी हैं। इसीलिए मैं सब कुछ छोड़ के मतलब सब कुछ वो करने के बाद मैंने सोचा है कि लाइफ में हर एक चीज़ अच्छी करनी चाहिए अच्छा सोचना चाहिए अच्छे अच्छे विचार लाने चाहिए। I hope मैं भी अच्छे अच्छे विचार लाने की कोशिश कर रही हूँ और गाइस इसी इसी फ़ोन से एडिटिंग कर रहे हैं बार फ़ोन आ रहा। और फिर उसके बाद गाइस यहाँ पे देखो मैं सब्ज़ी काटने आई हूँ तो आज तुरई और टमाटर और उसकी तुरई को घिया भी बोलते हैं, घिया की और चने की दाल ये मिक्स करके मैं बनाऊँगी। और फिर उसके बाद गाइस ये कपड़े थे जिनको मैं धुलने आ गई हूँ। तो यही मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि कुछ प्रॉब्लम ऐसी होती हैं जिनको लाइफ में समझौता करना ही पड़ता है। शादी के बाद हम हो या कोई हो या फिर कोई आदमी भी हो सबको समझौता करना पड़ता। अब जैसे मैं समझौता कर रही हूँ, हो सकता मेरे हस्बैंड भी मेरे साथ समझौता ही कर रहे हों, जैसे कि मैं कर रही हूँ। तो मैं किसी का नहीं, किसी को क्लेम नहीं कर रही हूँ, किसी को मैं कुछ नहीं कर रही हूँ, मैं सिर्फ अपने आप को ही क्लेम कर रही हूँ। हो सकता है कि मतलब मैं ही, मैं, मेरे अंदर ही कुछ ऐसी कमी है, मेरे अंदर ही कुछ ऐसी वो है कि मैं शायद शायद या तो सामने वाला मुझे नहीं समझ पा रहा है या तो मैं सामने वाले को नहीं समझ पा रही हूँ। मगर खैर कोई बात नहीं, मैंने अब ज़िंदगी को नए तरीके से जीने की कोशिश की है। I hope आप लोग मेरा सपोर्ट करेंगे, मैं आप लोगों से सपोर्ट चाहती हूँ और सामने वाला भी खुश रहेगा, मैं भी खुश रहूँगी। और कहते हैं कुछ चीज़ों को हालात के साथ छोड़ देनी चाहिए, वो अपनी जगह पे सही आ जाती हैं। तो इसीलिए हो सकता है मेरी मतलब मैं कोई भी डिसीज़न लेती हूँ, शायद मुझे लगता है ये सही है, मगर सामने वाले को सही नहीं लगता है तो ठीक है, नहीं लेंगे, हम नहीं करेंगे वैसा, सामने वाला जैसा चाह रहा वैसा ही करेंगे। तो यही कुछ बातें थी जो मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी, बहुत ज़्यादा ही। कल सारा दिन बहुत सोच विचार कर रहे थे क्या करें क्या करें, क्या ना करें, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में थे, कुछ समझ में नहीं आ रहा था, दिमाग काम नहीं कर रहा था। और फिर सामने हमारे दो बच्चे मुझे दिख रहे थे, तो बस अपने दिमाग को माता रानी के दर्शन मैंने किए और हाथ जोड़ के अपने मन को शांत किया और फिर उसके बाद नॉर्मल आने की कोशिश कर रहे हैं। हाँ, मुझे एक दो दिन लगेगा नॉर्मल होने में। I hope मैं बहुत जल्दी नॉर्मल हो जाऊंगी, क्योंकि मुझे मालूम है मैं ज़्यादा गुस्सा नहीं रह सकती हूँ जब किसी से भी हो। और शायद इसी चीज़ का कोई फ़ायदा उठा रहा, कोई मजबूरी, मेरी मजबूरियों का फ़ायदा उठाया, मगर कोई बात नहीं। हर एक चीज़ टाइम पर ही सुधर जाती हो सकता है। कुछ चीज़ों को, कुछ चीज़ को मतलब कहते हैं ना, हालात के साथ छोड़ देना चाहिए, तो बस मैं भी हालात के साथ छोड़ रही हूँ। और गाइस, ये कल का वीडियो बना था, कल क्या उसी दिन का, मगर मैं वीडियो शेयर नहीं कर पाई, आ, मन नहीं था ना। मैंने तो सोचा था कि हम नहीं बनाएंगे वीडियो ही छोड़ देंगे, सब कुछ छोड़ देंगे, मगर फिर मैंने कहा, कहते ना जब जहाँ से हार होती है, मानो कि अब हार हो जाएगी, वहीं जीत होती है। बस यही सोच के मैंने फिर वापस काम करना शुरू किया है। और I hope मेरी बातों से आप लोग सहमत होंगे। जितने लोग भी वो वीडियो देखे हैं तो वो तो ना कोई बनावटी थी और ना ही कुछ नहीं, जो रियल था वही मैं आप लोगों के साथ शेयर की थी। और मगर प्लीज़ आप लोग, आप कभी भी या तो ना मेरी लाइफ में और ना ऐसे, प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है, आ, मेरे हस्बैंड के बारे में आप लोग कभी कुछ भी नहीं पूछेंगे और कभी नहीं कहेंगे कि आप उनकी पीछ लगाओ, आप क्या करते हैं, कैसे करते हैं, ये नहीं। बस मैं अपने और अपने बच्चों को ही दिखा पाऊँगी। तो और कल के उसमें बहुत सारे लोगों के कई कमेंट मैंने डिलीट भी कर दिए, क्योंकि कुछ कमेंट ऐसे थे जो मुझे नहीं अच्छे लगे। जब मुझे नहीं अच्छे लगे तो फिर किसी को नहीं अच्छे लगेंगे, इसीलिए मैंने कुछ कमेंट कर दिए हैं। हर किसी की कुछ ना कुछ मजबूरी होती है और फिर लड़कियां इतनी मजबूर होती हैं, औरतों को कहा गया ना तो वो कभी अपने मन का कुछ नहीं कर पाई हैं ना मतलब तो ज़रूरी नहीं कि वो अपने मन का ही करें। और फिर हम लोग तो छोटी छोटी चीज़ों में अपनी खुशियाँ ढूंढते हैं। हम लोग एक मिडिल क्लास के हैं। हम लोग छोटी छोटी में अपनी लगता है कि ये ये मेरी सच्चाई है, ये मेरा ये है, वो है। मतलब हर एक छोटी छोटी चीज़ों में खुशियाँ ढूंढते हैं। बस भगवान से यही चाहती हूँ कि मेरी ज़िंदगी में अब खुशी खुशी दो और मुझे इतना हर एक चीज़ का संतोष दो कि मैं ना ज़्यादा बोलूँ, क्योंकि सामने वाले को मेरी आवाज़ भी नहीं पसंद तो मैं ज़्यादा ना बोलूँ, ज़्यादा वो ना रहूँ। और बस ताकि सामने वाला भी खुश, हम भी खुश। बस गाइस यही कुछ बातें थी जो आप लोगों से कह नहीं सकती थी सामने से और ना ही लाइव में आके। तो बस मैंने वीडियो के माध्यम से कुछ आप लोगों के समझाने की कोशिश की, क्योंकि आप लोगों के बहुत सारे कमेंट थे, उन कमेंटों को मैंने डिलीट हाँ किया है। तो बस गाइस आज का वीडियो यहीं करते हैं एंड I hope आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा और आ, मेरी बातों से आप लोग सहमत होंगे। मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में, तब तक तक तब तक के लिए बाय। और हाँ, चैनल में।